आज विहार के मुझफर्पुर पालीका ग्रहकांड में जिसका ट्रायल साकेत कोट में हुआ था जिसमें सजा की थी उम्रिक कैद और विविन भराव में सजा की थी आज मैंने दिल्ली उच्छने आले में विहार के मुझफर पुर्पालिका ग्रहकान में आरोपी की तरफ से अपील पाइल कर दी है जो सजायाथता कैदी है तिहार जिल में है उनकी तरफ से उसमें मिस्करिजाफ जस्टिस हमने अपील में प्रूब किया है कि किस तरह से ट्राइल कोर्ट में पॉलिटिकल प्रेशर, मीडिया प्रेशर के चलते जिस तरह से मिस्करिजाफ जस्टिस हुआ मूल बातों को जो डिफेंस एबिडेंस थी, जो तत्थ थे, जो सबूत थे जो ऑफिसर्स थे बालिकाग रहे के जो बेलफेर के लिए कर रहे थे जिन्होंने बेलफेर के लिए रिटिन में दिये सब कुछ उनको किस तरहें से आरोपी बना दिया गया और आरोपी के बाद सी भी आई जाज के बाद ट्राइल में उनको दोशी बना दिया गया और अब वो तिहार जेल में सजा काट रहे हैं ये सारी बातें, सारी दलीले बहुत महत्वपूर हैं डिफरेंस एविडेंस को नजर अंदाज किया गया स्टेटमेंट अफ एक्यूस को नजर अंदाज किया ट्रायल कोट ने चार्शीट के जो फैक्स थे एविडेंस जो सामने आई हैं एविडेंस में कहीं कहा भी जो पीडिता है पीडिता ने नहीं कहा उनके साथ ऐसा हुआ उसकी भी सजा दोशियों को दी गई और उसकी सजा भी दोशी तेहार जेल में काट रहे हैं इन सब बातों इन सब दलीनों को देखते हुए ट्रायल कोट को भी ये चीज़ सोचना चाहिए कि मेडिया ट्रायल का मत्तब पॉलिटिकल प्रेशन जिसमें हो जाए जिसमें संसर धावर में बात उठने लगे जो पिधान सभा में गूजने लगे जिसमें पटना हाई कोट मे प्रेटिशन फाइल हो जाए इसका ये मतलब नहीं है कि नियाए की आवधारना की खत्म हो जाए एसे चुजस्टिस वार आल नयाज सब के लिए है होना चाहिए दिखना चाहिए और ये सब बाते मैं माने दिली हाई कोट में मुझफर पुर के बालिका अगरेखान केस में आरोपियों की तरफ से उठाऊंगा इसलिए मैने इसमें क्रमिल अपीलाज फाइल करती है